आज के वीडियो का टॉपिक है send mail to multiple users using Microsoft Office 365। सिखाऊंगा कि कैसे आप ऑटोमेटिकली मल्टीपल यूजर्स को ईमेल सेंड कर सकते हैं जस्ट एक न्यू रो ऐड करवा के अपने Google Sheets में। जी हाँ, ये पॉसिबल है। इसके लिए आपको एक ऑटोमेशन सेट करना होगा Google Sheets और Microsoft Office 365 के बीच में। Then क्या होगा, जब भी आप अपने Google Sheets के अंदर जाके न्यू डिटेल्स ऐड करोगे, वो डिटेल्स कुछ भी हो सकती हैं, तो ऑटोमेटिकली उन डिटेल्स से रिलेटेड एक ईमेल जो है आपके जितने भी लोगों को आप चाहते हैं उन सभी को उनके जीमेल अकाउंट पे शेयर हो जाएगा, उनके जीमेल अकाउंट पे सेंड हो जाएगा with the help of Microsoft Office 365। तो कैसे ये ऑटोमेशन सेट करना है ये मैं बताऊंगा, पूरी स्टेप्स अभी अपनी स्क्रीन पर। ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A B B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूंगा एक्सेस नाउ पर। एक्सेस नाउ पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। राइट हैंड साइड पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, क्लिक करके मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ, Google Sheets to Microsoft 365। Okay, मैंने नाम दिया Google Sheets to Microsoft 365। आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई है ना, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूं कि जब भी मैं अपने इस Google Sheets में जिसका नाम है 365 कोई नाम, ईमेल एड्रेस, फ़ोन नंबर और सिटी ऐड करूं तो ऑटोमेटिकली कुछ पर्टिकुलर ईमेल एड्रेसेस पर, है ना, कुछ 3 से 4 ईमेल एड्रेसेस पर एक ईमेल जो है सेंड हो जाए, सेम ईमेल कि हमारे पास एक न्यू लीड जनरेट हुई है जिसका नाम ये है, ईमेल एड्रेस ये है, फ़ोन नंबर ये है, सिटी है, जिससे कि जो मेरी टीम मेंबर्स हैं जिनको मैंने ईमेल सेंड किया है वो आगे की जो प्रोसेस है वो कर पाए। ओके, सो ऐसा ऑटोमेशन मैं चाहता हूँ। ऐसा ऑटोमेटिकली कराने के लिए फर्स्ट एप्लीकेशन में हमें सबसे पहले चूज़ करना होगा Google Sheets को। ओके, सो सर्च किया Google Sheets को और चूज़ कर लिया, ठीक है। Then trigger event में हम चूज़ करेंगे न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो को। Then Pabbly Connect ने वेबहुक यूआरएल दिया है मुझे, जिसको मैं कॉपी करूंगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर दूंगा अपने Google Sheets को Pabbly Connect से। इंटीग्रेट करने के लिए चलना होगा मुझे अपने Google Sheets पे। तो ये है मेरा Google Sheets, क्लिक करूंगा एक्सटेंशंस पे, उसके बाद एडॉन्स पे, then get add-ons पे।
ओपन हो जाएगा गूगल वर्क स्पेस मार्केट प्लेस। यहाँ पे मुझे सर्च करना होगा Pabbly Connect वेबहुक्स को। सर्च करूंगा Pabbly Connect वेबहुक्स को और अपने पीसी में सक्सेसफुली इंस्टॉल कर लूंगा। जैसा कि आप देख रहे हैं ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, आपके पीसी में नहीं होंगे सो आप कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद अपने Google Sheets को रिफ्रेश करना मत भूलना। रिफ्रेश करने के बाद आप देख पाओगे कि एक नया ऑप्शन आने लगा है Pabbly Connect वेबहुक्स का। एक्सटेंशंस पे जैसे ही आप जाओगे तो आपको क्या करना है, जाना है Pabbly Connect वेबहुक्स पे और इनिशियल सेटअप पे क्लिक करना है। इनिशियल सेटअप पे क्लिक करने के बाद ये आपसे मांगेगा वेबहुक यूआरएल, साथ ही साथ ट्रिगर कॉलम। सो वेबहुक यूआरएल जो Pabbly Connect ने आपको दी थी, सिंपली उसको कॉपी कीजिए, वापस आइए और यहाँ पे कर दीजिए paste. Okay, then trigger column के अंदर मैं बता देता हूँ क्या ऐड करना है। स्प्रेडशीट के अंदर जो लास्ट डेटा एंट्री कॉलम होता है उसको हम कहते हैं ट्रिगर कॉलम। सो मेरी ये स्प्रेडशीट है, इसका जो लास्ट डेटा एंट्री कॉलम है वो है डी। डी कॉलम में मैंने लास्ट डेटा एंटर किया है, उसके बाद मैंने किसी कॉलम में कोई डेटा एंटर नहीं किया है। दैट्स वाई मेरा ट्रिगर कॉलम हुआ डी। मेरा डी है, आपका एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है। क्लिक करूंगा सेंड टेस्ट पे तो इस Google Sheets का डेटा सक्सेसफुली Pabbly Connect के पास सेंड हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे शो हो रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स। आता हूँ, क्लिक करूंगा सेंड टेस्ट पे। सेंड टेस्ट पे क्लिक करने के बाद चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास डेटा रिसीव हुआ कि नहीं। तो तीन से चार सेकंड में आप देख पाएंगे यहाँ पे हमारे सामने रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है और हमारे सामने सारी डिटेल्स हैं। ये रहा फ़ोन नंबर, नाम, ईमेल एड्रेस, सिटी, जैसा कि मैंने अपने Google Sheets में रो ऐड की थी। तो मीन्स इसका मतलब ये है कि हमारा जो वेबहुक यूआरएल है वो एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है। हमें वापस आके सबमिट पे क्लिक करके इस विंडो को क्लोज कर देना है। इस विंडो को क्लोज करने के बाद मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं कि अगर आपके पीसी में मल्टीपल जीमेल अकाउंट लॉगिन होंगे और आप कनेक्शन बनाएंगे Google Sheets के साथ तो आपको कनेक्शन बनाने में प्रॉब्लम आएगी। सॉल्यूशन देता हूं। सॉल्यूशन ये है कि आप या तो अपने जीमेल अकाउंट को लॉग आउट करके केवल एक जीमेल अकाउंट लॉगिन रखिए, या फिर आप अपने Google Sheets को इनकॉग्निटो विंडो में ओपन कीजिए और वहाँ पे कनेक्शन बनाइए। ठीक है, इन दोनों में से कोई भी प्रोसेस कर लेना। ठीक है, और अभी आपने एक चीज़ और देखी होगी, जब मैंने सेंड टेस्ट पे क्लिक किया उसके बाद जाके Pabbly Connect के पास डेटा सेंड हुआ। तो मैं चाहता हूं कि मेरे इन्वॉल्वमेंट की कोई ज़रूरत ही ना पड़े, ऑटोमेटिकली डेटा सेंड हो जाए Pabbly Connect को। जस्ट मैं आके न्यू रो ऐड करूं और Google Sheet से डेटा सेंड हो जाए Pabbly Connect को। सो यस, ऐसा हो सकता है। ऐसा करवाने के लिए आपको एक्सटेंशंस पे जाना होगा, Pabbly Connect वेबहुक्स पे। देन यहाँ पे सेकंड एक ऑप्शन है सेंड ऑन इवेंट का, आपको क्लिक करना है सेंड ऑन इवेंट पे। अब आपको सेंड टेस्ट पे क्लिक करके डेटा सेंड करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑटोमेटिकली जैसे ही आप आके यहाँ पे न्यू रो ऐड करेंगे तो तुरंत ऑटोमेटिकली डेटा सेंड हो जाएगा Pabbly Connect को। एक बार चेक कर लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे राइट का साइन आ रहा है, मतलब ये इवेंट ऑन हो गया है। तो अभी हम एक प्रॉपर कनेक्शन बना चुके हैं Google Sheets और Pabbly Connect के बीच में। अब, अब क्या चाहता हूं मैं, मैं चाहता हूं कि ये जो डिटेल्स हमें Pabbly Connect को रिसीव हुई हैं, Pabbly Connect इन डिटेल्स को एक ईमेल के थ्रू मेरे कुछ टीम मेंबर्स जो हैं, तीन से चार टीम मेंबर्स हैं, आपके और ज़्यादा भी हो सकते हैं, है ना। तो मैं चाहता हूं उन तीन से चार टीम मेंबर्स को एक ईमेल जो है शेयर हो जाए, है ना, इस डेटा से रिलेटेड, है ना। हर बार जब भी मैं न्यू रो ऐड करूं तो ईमेल शेयर हो जाए चार से तीन से चार लोगों को, है ना, कि ये न्यू रो ऐड हुई है जिसका नाम ये है, ईमेल एड्रेस ये है, न्यू लीड जनरेट हुई है, वगैरह वगैरह, है ना। और आप जिस तरह का ईमेल सेंड करवाना चाहते हैं करवा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम दिक्कत परेशानी नहीं है। चलिए नीचे आता हूँ, है ना। सेकंड एंड लास्ट एप्लीकेशन में चूज करूंगा Microsoft 365 ऑफिस को, ओके, Microsoft Office 365 को चूज करूंगा। यहाँ पे मैं अपने वर्कफ्लो के अंदर भी इसका नाम जो है Microsoft Office 365 कर देता हूँ। आप जो नाम देना चाहते हैं वो आप दे दीजिएगा। यहाँ पे जस्ट मैं इसको ये कर देता हूँ, ओके, Microsoft Office 365, क्योंकि इसी के थ्रू मैं चाहता हूँ कि मल्टीपल ईमेल्स जो है शेयर हो मल्टीपल पीपल्स को, ठीक है। तो एक्शन इवेंट पे आऊँगा और यहाँ पे चूज़ करूँगा send, send mail to multiple users को, ओके। चूज़ कर लिया send mail to multiple users को। उसके बाद क्लिक करूंगा कनेक्ट पे, देन एड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Microsoft Office 365 पे। देन ये मुझसे एक्सेस मांगेगा, तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करके यस पे क्लिक करके मैं एक्सेस दे दूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is 100% safe, okay. So यहाँ पे हमारा जो ऑथराइजेशन है वो सक्सेसफुल हो गया। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा Microsoft Office 365 कनेक्टेड है Pabbly Connect से। कनेक्ट होने के बाद ये मुझसे सब्जेक्ट पूछ रहा है कि सर जो ईमेल्स आप सेंड करने वाले हैं उनके सब्जेक्ट क्या रहेंगे। तो मैं यहाँ पे सब्जेक्ट एक ही सेम रहेगा, new lead generated, okay. So ये मेरा सब्जेक्ट रहेगा हर ईमेल का, ओके। दैट्स व्हाई मैंने इसको मैनुअली लिख दिया। कंटेंट टाइप जो रहेगा वो प्लेन टेक्स्ट में रहेगा, आप एच टी एम एल भी चूज कर सकते हैं, no problem. Then body content के अंदर जिस भी तरह का ईमेल आप सेंड करना चाहते हैं, जो भी कंटेंट होगा आपका, वो कंटेंट आप इस ब्लैंक फील्ड में ऐड कर दीजिए। तो मैं एक सिंपल सा कंटेंट ऐड कर देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा कंटेंट जो है टाइप कर दिया है। Hello team, we have received a new lead, details, name, email, phone number, city and उसके बाद थैंक्स। एक सिंपल सा ईमेल मैंने यहाँ पे टाइप किया। आप जिस भी तरह का ईमेल शेयर करना चाहते हैं उस तरह का ईमेल टाइप करके रख लीजिएगा। अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे मैंने नेम के आगे ब्लैंक स्पेस छोड़ा है, ईमेल के आगे, फ़ोन नंबर के आगे, सिटी के आगे। तो इन चारों के आगे जो डेटा है वो हम यहाँ से ऐड करेंगे। ये जो डेटा हमें मिला है, नंबर, नाम, ईमेल, सिटी, तो इस डेटा को इन जो है फील्ड्स के आगे ऐड करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग में हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में बहुत ही ईजीली ऐड कर सकते हैं। कैसे, मैं आपको अभी करके दिखाता हूँ। आपको जस्ट जाना है नेम के आगे, स्पेस देना है आगे, और आप देख पाएंगे कि नीचे आपको ऑप्शन दिखेगा Google Sheets का, जो कि हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन है। हम क्लिक करेंगे Google Sheets पे तो सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे फाइंड करना है हमें नेम, ओके। सो ये रहा नेम डेमो यूजर, क्लिक करके मैप कर दिया। ये जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी इजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब ये ऑटोमेशन ऑटोमेटिकली रन करेगा तो मैं अपनी Google Sheets में जाके एक न्यू रो ऐड करूंगा बस, और मेरा काम खत्म हो जाएगा। देन ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे जो नाम है वो मैं डिफरेंट ऐड करूंगा, यही सेम रो ऐड नहीं करूंगा। हर बार नाम, email address, phone number, city वगैरह जो है डिफरेंट होंगे, हो सकते हैं, ओके।
है ना। तो वो नाम के आगे जो मैंने यहाँ पे नाम मैप किया है ये according to new row change हो जाएंगे। यहाँ पे जैसे अभी डेमो यूजर है तो यहाँ पे डेमो यूजर लिखा है। नेक्स्ट टाइम ऑटोमेशन सेट करने के बाद जब मैं यहाँ पे कोई और नाम लिखूंगा तो ऑटोमेटिकली वो नाम इस नेम के आगे आके ऐड हो जाएगा, क्योंकि ये नाम मैंने अभी मैप किया है। तो आप समझ गए होंगे, मैप करने से डेटा ऑटोमेटिकली फिल होता है, that's why mapping is important, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे नाम मैप कर दिया है। इसी तरह से अब मैं ईमेल एड्रेस मैप कर देता हूँ, तो ये रहा ईमेल एड्रेस मैप कर दिया। इसी तरह से अब मैं फ़ोन नंबर मैप कर देता हूँ, तो ये रहा फ़ोन नंबर मैप कर दिया। इसी तरह से अब मैं सिटी मैप कर देता हूँ, तो ये रहा सिटी मैप कर देता हूँ, ये रहा सिटी मैप कर दिया। ओके सिंपल। तो इस तरह से हमने जो है चारों चीज़ों को हमारी मैप कर दिया है। और बाकी का जो डेटा मैंने मैनुअली लिखा है, आप सोच रहे होंगे ये मैनुअली क्यों लिखा है, क्योंकि ये सेम रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। हर ईमेल के अंदर इतना डेटा जो भी मैंने मैनुअली लिखा है वो सेम रहेगा, और जो मैंने मैप किया है वो अकॉर्डिंग टू न्यू रो, जो भी Google Sheets में हम न्यू रो ऐड करेंगे उसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, है ना। तो समझ गए होंगे आप, जो डेटा सेम रहने वाला है उसको आप मैनुअली लिख सकते हो, जो चेंज होगा उसको आपको डेफिनेटली मैप करना है, सिंपल। अब नीचे आऊंगा टू रेसिपिएंट, जिनको भी ईमेल एड्रेस सेंड करना है उनके ईमेल एड्रेस हमें यहाँ पे ऐड करने हैं, है ना। तो मल्टीपल लोगों को हम सेंड करना चाहते हैं, नीचे तरीका बताया गया है कैसे सेंड करना है। तो ये जो हमें तरीका बताया इसको हम सिंपली यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, है ना। पूरा नीचे वाला तो एग्जाम्पल है, ओके, है ना। तो इसको मैं पूरा का पूरा कॉपी कर लेता हूँ यहाँ से लेके यहाँ तक और इसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। अब आपको क्या करना है, जो ईमेल एड्रेस लिखा है उसके बाद एड्रेस लिखा है, देन उसके बाद डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो ईमेल एड्रेस है उसको बैक स्पेस से आपको हटा देना है और आपके फर्स्ट वाले जिस भी पर्सन को आप शेयर करना चाहते हैं ईमेल, उस फर्स्ट पर्सन का ईमेल एड्रेस ऐड कर देना है। तो मेरे फर्स्ट पर्सन का ईमेल एड्रेस है user at the rate Pabbly tutes dot com, है ना। यूज़र नाम का मेरा एक एम्प्लॉय है, उसका ईमेल एड्रेस ये है, उसको चाहता हूँ मैं ईमेल एड्रेस सेंड हो। देन दूसरा वाला जो है, दूसरा वाला मेरा एम्प्लॉय है जिसका नाम है क्लाइंट, है ना, है ना, क्लाइंट नाम है client at the rate client at the rate Pabbly tutes dot com, ठीक है। ये ईमेल एड्रेस उसका है। देन इसी तरह से हमने जो है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, दो लोगों की ईमेल एड्रेस ऐड कर दिया। अब थर्ड वाले का मैं ईमेल एड्रेस ऐड कर देता हूँ, है ना। तो one two three at the rate domain नहीं, है ना, तो यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ थर्ड वाले का Gary at the rate Pabbly tutes dot com, ठीक है। ये मैंने ईमेल एड्रेस ऐड कर दिया। तीनों ईमेल एड्रेस जो है टेस्टिंग ईमेल एड्रेस है, किसी की कोई पर्सनल ईमेल एड्रेस नहीं है, है ना। और इस ईमेल एड्रेस से रिलेटेड जो है जीमेल अकाउंट में अभी आपको ओपन करके दिखाऊंगा, है ना, तो वहाँ पे आपको ईमेल मिल जाएगा। तो इस तरह से मैंने तीन ईमेल एड्रेस यहाँ पे ऐड कर दिए हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जिनको भी मेल सेंड करवाना चाहते हैं, जब भी आप न्यू रो ऐड कर रहे हैं Google Sheets में, तो उनके ईमेल एड्रेस जो भी हो आप यहाँ पे इस तरह से ऐड कर देना, सिंपल। तो C C C recipients, B C C recipients को मैंने स्किप करना है और नीचे आके सिंपली क्लिक करना है सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो जैसे ही मैं सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे क्लिक करूंगा तो इन सभी को, यूज़र को, क्लाइंट को, गैरी को, इन सभी को इनके जीमेल अकाउंट पे एक मेल जो है सेंड हो जाएगा, एक टेस्ट ईमेल, जो कि इस बात का प्रूफ होगा कि हमारा ऑटोमेशन सेट हो गया है। ओके, सो उससे पहले मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले तो इनमें से किसी एक का जीमेल अकाउंट ओपन कर लेता हूँ ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि जैसे ही मैं यहाँ पे सेव एंड सेंड पे क्लिक करूँगा एक मेल सेंड हो जाएगा। ओके, तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरी स्क्रीन पे, यहाँ पे मैंने इन तीनों में से एक का जिसका नाम है गैरी मॉनरो, है ना, उसका ईमेल एड्रेस जो है, उसका जीमेल अकाउंट जो है यहाँ पे ओपन कर लिया है, जो कि एक टेस्ट जीमेल अकाउंट है। टेस्टिंग के लिए किसी का पर्सनल जीमेल अकाउंट नहीं है, है ना। तो इनका मैंने ईमेल जीमेल अकाउंट यहाँ पे ओपन कर लिया है, है ना। अब मैं आता हूँ नीचे और क्लिक करता हूँ सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। तो जैसे ही मैं सेवन सेंड पे क्लिक करूँगा एक ईमेल यहाँ पे जो है आ जाएगा। चलिए क्लिक करता हूँ सेवन सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे। मैंने क्लिक किया save and send test request पे। चल के चेक करते हैं गैरी मॉनरो के जीमेल अकाउंट पे यहाँ पे कोई ईमेल आया है कि नहीं। तो अभी तक तो मुझे कोई ईमेल नहीं दिख रहा है। तुरंत जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मेरे पास एक ईमेल आ गया है आपके सामने फाइव थ्री पी एम पे। ओपन करके दिखा देता हूँ। Hello team, we have received a new lead, details, name, demo user, email, ये रहा फ़ोन नंबर, ये रहा सिटी इंदौर, थैंक्स। ओके, तो एकदम परफेक्ट ईमेल यहाँ पे हमारे पास आ गया है और इस ईमेल की प्रेजेंस बता रही है कि हमारा ऑटोमेशन सेट हो गया है। हमें जस्ट वापस आना है Pabbly Connect पे और जस्ट सेव पे क्लिक कर देना है। अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। अब ये पूरी प्रोसेस ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा ऑटोमेटिकली? अब जब भी मैं अपने Google Sheets के अंदर जिसका नाम है 365 कोई न्यू रो ऐड करूंगा, नाम, email, phone number, city add करूंगा, तो ऑटोमेटिकली Microsoft Office 365 के थ्रू जो है मल्टीपल यूजर्स को ईमेल सेंड हो जाएगा जिनके भी ईमेल एड्रेस मैंने ऐड किए थे। और वो ईमेल कुछ इस तरह का होगा, है ना, पूरा ईमेल सेम रहेगा, खाली डिटेल्स चेंज हो जाएंगी, नाम, ईमेल, फ़ोन नंबर और सिटी अकॉर्डिंग टू रो, जो भी मैं रो ऐड करूंगा उसके अकॉर्डिंग। तो इस तरह का ऑटोमेशन हमने सेट कर दिया है और ये वर्कफ्लो जब तक ऑन रहेगा ये प्रोसेस ऑटोमेटिकली होती रहेगी। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं पैबली फॉरम का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.